हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज आपके साथ मैं और एक बहुत ही खूबसूरत मंगलसूत्र डिज़ाइन लेके आई हूँ। मंगलसूत्र बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है पुरोने के लिए धागा, यहाँ पर मैंने तीन सुई लिया है, यहाँ पर लिया है स्क्रू, पीले वाले मोती, यहाँ पर मैंने ब्लैक वाले मोती लिया है। पहले से मैंने एक साइड इस तरह से बना लिया है। यहाँ पर मैंने इस तरह का पेंडेंट लिया है, ये देखिए। इसी तरह से हमें दूसरी साइड भी बनाना है। पहले यहाँ पर हमें लेना है धागा। धागे को इस तरह से फोल्ड करते हुए थ्री लेयर धागा लेना है। ये देखिए यहाँ पर हमें इस तरह से फोल्ड करना है। यहाँ पर हमने कट लगाकर इस तरह से बांध दिया है। आपको जितना लॉन्ग मंगलसूत्र चाहिए आप उतना यहाँ पर धागा ले सकते हो। यहाँ पर आप अपने हिसाब से धागा कम ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पर मैंने तीनों धागों को इस तरह से सामने की ओर सुई को बांध लिया है। ये देखिए इस तरह से अलग अलग करके यहाँ पर सुई से बांध लेना है। पहले एक सुई में हमें ब्लैक वाले मोती पुरो लेना है। यहाँ पर हमने बीस ब्लैक मोती पुरो लिया है। इसी तरह से हमें ये वाले सुई में भी बीस ब्लैक मोती पुरो लेना है। ये देखिए यहाँ पर अभी हमें बीच वाले धागे में पीले वाले मोती पुरो लेना है। यहाँ पर भी हमें बीस पीले मोती पुरो लेना है। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर हमने तीनों धागों में मोतियों को पुरो लिया है। अभी यहाँ पर हमें इस तरह की पट्टी लेना है। ये देखिए यहाँ पर हमें तीनों सुई को इस पट्टी में से पुरो लेना है। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर हमें पुरो लेना है। यहाँ पर हमने पट्टी को पुरो लिया है। फिर से धागे को अलग अलग कर लेना है। फिर से यहाँ पर हमें ब्लैक वाले मोती पुरो लेना है। यहाँ पर आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो ब्लैक मोती को। यहाँ पर मैंने अंदाजे ब्लैक मोती को पुरो लिया है। ये देखिए यहाँ पर मैंने इतने ब्लैक मोती पुरो लिया है, उतने हमें ये धागे में भी ब्लैक मोती को पुरो लेना है। ये देखिए यहाँ पर हमने दोनों धागों में बराबर ब्लैक मोती को पुरो लिया। अभी हमें बीच वाले धागे में पीले वाले मोती पुरो लेना है। यहाँ पर हमने जितने ब्लैक मोती पुराए उतने हमें यहाँ पर पीले वाले मोती पुरो लेना है। यहाँ पर हमने तीनों धागों में बराबर मोतियों को पुरो लिया। अभी हमें फिर से पट्टी को पुरो लेना है तीनों धागों में। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर हमने पट्टी को पुरो लिया है। फिर से धागे को अलग अलग कर लेना है।
फिर से यहाँ पर हमें एक धागे में ब्लैक वाले मोती पुरो लेना है। यहाँ पर अपने हिसाब से आप ब्लैक मोती कम ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पर भी मैंने अंदाजे ब्लैक मोती पुरो लिया है। जितने हमने ऊपर ब्लैक मोती पुरोए उतने यहाँ पर हमने ब्लैक मोती को पुरो लिया है। इसी तरह से हमें तीनों धागों में बराबर मोतियों को पुरो लेना है। ये देखिए, आपको जितना लॉन्ग चाहिए आप यहाँ पर आगे मोतियों को बढ़ा सकते हो। फिर से यहाँ पर हमें पट्टी को पुरो लेना है। यहाँ पर हमने पट्टी को पुरो लिया है। फिर से धागे को अलग अलग कर लेना है। एक धागे में यहाँ पर हमें पांच ब्लैक मोती पुरो लेना है। फिर से ये वाले धागे में भी हमें पांच ब्लैक मोती पुरो लेना है। ये देखिए, यहाँ पर अभी हमें बीच वाले धागे में भी पांच पीले वाले मोती पुरो लेना है। यहाँ पर हमने तीनों धागों में मोती को पुरो लिया है। यहाँ पर अभी हमें इस तरह का गोल्ड मोती लेना है। आप कोई भी गोल्ड मोती ले सकते हो। यहाँ पर मैंने इस तरह का लिया है। इस तरह से यहाँ पर हमें सुई में पुरो लेना है। यहाँ पर हमारा ये साइड भी बनकर तैयार हो चुका है। अभी इसे भी हमें पेंडेंट को लगा लेना है। पहले यहाँ पर हमें इस तरह से सुई में पेंडेंट को पुरो लेना है और सुई को निकाल देना है। बीच में से इस तरह से पकड़ते हुए यहाँ पर पीछे वाली साइड हमें पुरो लेना है। ये देखिए, इस तरह से यहाँ पर हमारा पेंडेंट अच्छे से फिक्स हो जाएगा। इस तरह से पुरो लेना है। यहाँ पर हमारा पेंडेंट भी लग चुका है। अभी हमें पीछे स्क्रू लगा लेना है। पहले पीछे इस तरह से सुई को बांध लेना है। यहाँ पर हमें स्क्रू को इस तरह से पुरो लेना है। ये देखिए।
यहाँ पर हमें स्क्रू के बराबर अच्छे से नॉट लगा लेना है। देखिए इस तरह से यहाँ पर हमें नॉट लगा लेना है। इसी तरह से हमें दूसरी साइड भी स्क्रू को लगा लेना है। यहाँ पर हमने दोनों साइड स्क्रू को लगा लिया है। एक्स्ट्रा धागा हमें कट कर देना है। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर हमारा आज का बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन वाला मंगलसूत्र तैयार है। तो आपको आज की मेरी मंगलसूत्र की डिज़ाइन कैसे लगी आप मुझे कमेंट करना। दिखने में बहुत ही खूबसूरत है और बनाने में बहुत ही आसान है। आप इस मंगलसूत्र की डिज़ाइन को घर पर आसानी से बना सकते हो। तो आपको ये डिज़ाइन कैसे लगी ज़रूर बताना। और मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना न भूले। आपको और भी मंगलसूत्र डिज़ाइन सीखना हो तो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हो। मैंने बहुत से खूबसूरत मंगलसूत्र के डिज़ाइन शेयर किया हुआ है।